तो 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 टोड़े वी आर गोइंग टो लर्ण लाव टो कंवाट ए आई पे एड्रेस इंटो इस बाइनेरी फॉर्व यानि की किसी भी आई पी आई पी आड्रेस को उसके बाइनेरी फॉर्मेट में कैसे लिखते हैं for example. we have a IP address मेरा पास एक IP address . this is 32 bit IP address but 32 bit address . how will you proof that this is a 32 bit IP address बाइनरी फॉर्मेट लेट सी आप पो देखने के बाद सारा कंसे लेगा जाएगा लोग कोई भी आईपी अडरेस है तब सबसे पहला हम एक चार्ड बना लेते हैं है 128 64 32 16 8 4 2 1 यह 8-bit का address होता है इसलिए है यह यह टेकन हूँ यह लेख सकते हो आप कि यह ज़स्ट हब टेकन एट बीट आप इस तरह से चार्ट बना लोए यह आते है नाव सबसे पहले आपको किसका निकालना आप एड्रेस इसका बाइनरी फिर्माट निकालेंगा चलो एकर करके निकालते हैं सबका 192 so first of all select 192 so what is the binary conversion of 192 128 plus 64 how much 128 or 64 we will get 192 हम लोको कितना मिलेगा 192 so जहां पर जो count होगा वहां पर 6 1 the value which is selected there will be 1 and the rest will be 0 जहां पर जो value use हो रहा है उसको सिफ 1 select करेंगा बाकि सब 0 हो जाएगा यहां पर 128 और 64 192 के लिए 128 और 64 कि दूनों मिला और 192 हो जाएगा दूनों select 1 1 बाकि सारे 0000 simply 168 168 का क्या करेंगा binary conversion क्या होगा 128 होगा बिल्कुल 64 नहीं हो पाएगा 128 प्लस 64 ज्यादा हो जाएगा 168 से इसको नहीं count कर सकते 32 होगा 128 प्लस 32 कितना हो गया 160 16 करेंगे नहीं यह जड़ा हो जाएगा यह 0 हो गया एट करेंगे 168 हो गया हमरा यहां पर भी क्या करेंगे वन और बाकि सब 0000 हो गया 168 का वन का binary का बजन कैसे करेंगे यहां पर लिखते हैं तो 128 होगा नहीं 64 नहीं होगा वन के लिए वन के लिए क्या होगा सारे 0 सिर्फ जहां पर सब्सक्राइब अब इस तरह से टू का बाइनरी करेंगे तो क्या होगा सबकुछ 0 होगा जहां पर टू है वह वह होगा बाकि सब000000000 अब इस तरह से हम इस एड्रेस को binary में लिख सकते हैं अब इस एड्रेस को binary में कैसे लिखंगे लिट से 192 को क्या लेख सकते हैं 11 और ट्रिपल सिस जिरो तो 11 एक दो तीन चार पांट छे जिए ओके पॉइंट पॉइंट 168 161 010 1010 10 001 का क्या होगा है 7 0 & 11 7 0 और लास्ट लेट वन पॉइंट तू का क्या है सिस जीरो वन जीडो एक लो इन चार पांच छे साथ आट तो इस इन बाइनेरिक फॉर्मेट ऑफ इस इसी आई पी एड्रेस का यह बाइनेरी फॉर्म है तीक है आप देख लो काउंट कर लो एट एट शिस्टीन एट ट्वंट वर्म एट थरीटू इस तरह से यह थरीटू बिट का एड्रेस अब कर सकते हो डिट यह इस तरह से टेबल के आप टूफ एड शिक्न एड जबल नट्यट है एक का दीक चार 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 आठ्ट आठका शूलह सुला बाद 202 बाट 10 चौश्ट वान तक लाना ना आ है तो देखते हैं कि किसको काउंट किसको एड करने पर 192 होगा तो जिसको एड करने पर होता हूं और बाकिसाब जीरो तो इस तरह से आप बाइनरी फर्मेट में ला सकते हैं नेक्स्ट कॉस्टन बहुत सार लोग कुछते हैं कि सर हम यह जो ओक्टेट है जो आईपी अड्रेस लिख रहे हैं 192 168 1.2 इसमें हम लोग क्या क्या लिख सकते हैं यानि मैक्सिमम या मिनिमम आईपी अड्रेस कि नेक्स्ट कमें एक कुछ भी लेख सकते हैं जि यहां लेमिट है लेमिट लगा हुआ है और यह मैं बताता हूं और लिमीट क्यों है यह भी बताता हूं आपको अब देखिए अब लोग पुछते हैं कि सर 192, 168, 1.2 तो क्या 192 को या पर कुछ भी लिख सकते हैं हम लोग maximum कितना लिख सकते हैं या minimum कितना लिख सकते हैं तो लोग को मन में डाउट होता है what will be the minimum or maximum value in any octet हम कोई भी आइपेट शिक्रेंस है 192.150.255.254 तो लोग को सवार होता है कि क्या यहां पर 255 से ज़्यादा भी लिख सकते हैं है तो यह हम कैसे पता करेंगे तो यह देख लो यह चार ओक्टेट है एक उक्टेट में कितना बीट होता है यह देखो कितना बीट है यानि एक उक्टेट में कितने बीट होता है एक बीट को मैक्सिमम नमबर कितना हो सकता है तू तू डिपावर एड इसको टू फिफिटी सिक्स तो टू फिफिटी सिक्स होता लेकिन चुक्कि हम आईपी एड्रेस में जीरो को भी काउंट करते हैं आपने देखा वाइपी डिफिटी सिक्स फिफिट्राइगा यानि मिनिममम विल्व जकता है किसी भी पाठ्यटी में जीरो और मैसिमम मि्लू कितना हो सकता है 255 यह maximum value है और यह minimum value है जीरो से कम कुछ भी नहीं ले सकते किसी भी आईपी में माइनस में ले सकते और 255 तुछ भी नहीं ले सकते वह गलत हो जाएगा यानि कि अगर मैं आप सब बूछूं कि 192.168.1.256 यह आई पेड़े सही है गलत आप देखते ही बोलो गलत क्यों क्यों कि 256 नहीं हो सकता मैक्सिमुम कितना हो सकता है 255 इस से ज्यादा नहीं हो सकता या को ऐसा है निक सकता 192.168.3.2 नहीं माइनस भी नहीं हो सकता minimum value कितना है 0, 0 से कम कुछ भी count नहीं कर सकते हैं, तो आप बता सकते हो, कि कोई भी IP address को आप बता सकते हो, कि यह 32 bit का कैसे होता, you can prove by converting them into binary format, और कोई आप से कुछे कि बताओ कि किसी भी IP address में, या किसी भी octet में minimum या maximum value कितना ले सकते हैं, तो minimum value होगा 0, maximum value होगा 255, reason, reason मैंने आपको बता दिया, क्या है reason, चुकि एक octet में 8 bit होता है, इसलिए 2 to power 8 is equal to 256 total 256 address होगे, 0 से counting यह start होता है, तो हमारा 256 कहा होता है, 255 पर ही, इसलिए किसी भी address में आप दखोगे IP version 4 के, 0 से 255 के बिच्छी address होता है, इससे ज्यादा नहीं और इससे कम नहीं, I hope आपको समझ में आया होगा, अगर नहीं आया, अगर कुछ doubt है, तो आपको उसे पूर सकते हो, comment section के तुरू, मैं वहारी प्लाई चाहिए, ठीक है जाइस, चलिए मिलते हैं बादी, बाई, टेक क्या,